जुमा जुमा चार दिन भी नहीं हुए करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार बनी थी लेकिन बगावत अपने चरम पर पहुँच चुकी है पहले हमने देखा दिकेशिवकुमार और सिद्दर अमयय के बीच सियासी खीशतान ने दिल्ली तक को इला दिया कई दिनों की उठापटक के बाद करनाटक को मुख्यमंत्रे मिला दिकेशिवकुमार ने भी खूब सियासी बयान बाजी की थी लेकिन अब एक बार फिर से करनाटक में इसी यासी भूचाल उठा है और ये भूचाल कहां जाकर रुकेगा उस बात का अंदाजा अभी लगाना बहुत मुश्किल है आज बात करनाटक में चल रही इसी उठापटक की करेंगे करनाटक में भारी पहुमत के साथ जीतने के बाद कांग्रेस का उत्साहा अती उत्साहा में बदल चुका है इस जीत का सहरा सिद्धर अमया को सीम बना कर उनके सर पर बान दिया गया बड़ी मुश्किल से हाई कमान ने उस वक्त तो बाकी दावेदारों को शांत करवा लिया था लेकिन सरकार बनने के कुछ रोज बाद ही अब फिर से ये खीचताने एक बाद फिर शुरू हो गई है ग्रह मंतरी जी परमेश्वर ने खुले आम कहा है कि वो मुख्य मंतरी बनेगे परमेश्वर ने पूचा है कि उन्हें सीम क्यों नहीं बनना चाहिए खरनाटक के ग्रह मंतरी जी परमेश्वर ने कहा कि कई दलित नेता सारी शमता होने के बाद भी मुख्यमंत्री बनने के लिए आवसरों से बंचित रह जाते हैं परमेश्वर ने प्रदेश अध्यक्स रहते हुए 2013 के विदान सबचुनाओं में कॉंग्रेस की जीत कश्रे उन्हें नहीं दिये जाने का भी जिक्र किया ग्रहमंत्री जी परमेश्वर ने कहा हम लोगों को हीन भावना को छोड़ना होगा यही कारण है कि घुलोतोर पर मैं कहता हूँ कि मैं मुख्यमंत्री बनूगा मुझे क्यों नहीं बनना चाहिए कि अच्मुनी अप्पा भी बने क्यों नहीं बनना चाहिए ऐसा नहीं है कि ये पहली बार है इससे पहले भी परमेश्वर कॉंग्रेस आलाकमान को चेतावनी चारी कर चुके हैं ग्रहमंत्री का कहना है क्योंने अवसरों से वन्चित रखा गया है उन्होंने कहा उन्होंने दलितों से हवान किया है कि वो अपने धिकारों के लिए आबाज उठाएं और अपने वोट का सही इस्तमाल करें ग्रहमंत्री की इस बात के मतलब गहरे निकलते हैं सियासी गलियारों में इस बात की चर्चा होने लगी है कि अब क्या होगा क्या ग्रहमंत्री अपनी मुख्यमंत्री बनने की च्छाओं को अब बल देने में जुट चुके हैं क्योंकि कॉंग्रेस आलाकमान की तरफ से तो ये साफ हो चुका है कि पांच के पांच साल सिद्धर अमय्या ही मुख्यमंत्री रहेंगे क्योंकि डीके शीव कुमार के तेवर भी कावितल्क थे लेकिन वो भी अब नरम पढ़ चुके हैं परमेश्वर की खुले तोर पर मुख्यमंत्री बनने की च्छा का इजार करना कॉंग्रेस आलाकमान में खल बली पैदा कर सकता है प्रतिकूल प्रतिक्रियाएं होंगी और ये पार्टी के लिए मुसीबत क्या हो सकती है क्या परमेश्वर बागी हो सकते हैं क्या किसी और पार्टी के साथ परमेश्वर हाथ मिला सकते हैं या फिर विरोध के जो स्वर हैं वो 24 के चुनाओं में फिर से उठ सकते हैं क्योंकि ऐसा होने की संभावना तो बहुत कम नजार आती है कि वो पार्टी का साथ छोड़ कर किसी और पार्टी के साथ हाथ मिला ले लेकिन उनकी प्रतिकूल प्रतिकरिया के 24 के चुनाओं में दिख सकती है कॉंग्रेस परमेस्वर के इस बयान को हलके में तो कता ही नहीं ले सकती और अगर हलके में लिया तो कॉंग्रेस जानती है कि इसका नतीजा क्या हो सकता है क्योंकि राजिस्तान में वो अंतर कलाय से जूज रही है पार्टी दो धड़ों में बटी है सचिन पाइलिट और असोग गहलोत के बीच अक्सर हमें तलकी देखने को मिलती है वहां भी सीम की कुरसी को लेकर ही तकरार पैदा हुई थी जब 2018 में राजिस्तान में चुना हुए थी उस वक्त सचिन पाइलिट कॉंग्रेस के अध्यक्ष थे प्रदेश के और सचिन पाइलिट चाहते थे कि उनकी मेनत का फालू ने मिले और सीम सचिन पाइलिट को बनाया और अगर बात असम की करें तो असम में हिमन तबिश्व सर्मा को हलके में लेने की कॉंग्रेस आला कमान ने गल्ती की थी लेकिन आज असम से लगबग कॉंग्रेस का वजूद ही खत्रे में है और बीजेपी से सीम है हिमन तबिश्व सर्मा तो कॉंग्रेस इस बात को भी द नहीं चाहेगी कि एक और राज्य में असम या राजिस्तान जैसे हालात पन पे क्योंकि परमेश्वर करनाटक में कद्दावर रेता माने जाते हैं है स्ट्री कुमार स्वामी का जब कॉंग्रेस से गटबंदन था तो वो उस वक्त उपमुख्यमंत्री भी रह चुके हैं सबसे लंबे वक्त तक वो करनाटक कॉंग्रेस प्रदेश के प्रमुख भी रह चुके हैं अच्छा यहां समझने वाली बात एक और है यह जो तल्की है यह इसी चुनाव की नहीं है यह तल्की करीब 10 साल पुरानी है यह तल्की जबसे है जब 2013 में कॉंग्रेस लंबे वक्त के बाद सत्ता में लोटी थी और उस वक्त परमेश्वर कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष हुआ करते थे उनका कहना है कि अध्यक्ष पत पर रहते हुए उन्होंने कॉंग्रेस को मजबूत करने का काम किया था लेकिन जब 2013 की जीत मिली तो उन्हें किसी ने भी जीत कश्रे नहीं दिया हाला कि उन्होंने सिधरमया या डीके श्यकुमार का नाम नहीं लिया लेकिन बिना नाम लिये कहा किसी ने इस बारे में बात नहीं की मैंने भी इस बारे में बात नहीं की इसके उलट आज लोग अपने नेत्रत में पार्टी के सत्ता में आने का श्रे लेते हैं और नेताद दावा करते हैं पर्मेश्वर ने ये भी दावा किया कि कॉंगरेस कुछ समुदायों की उपेक्षा करने के कारण 2018 का चुनावहार गई थी उन्होंने किसी समुदाय का नाम नहीं लिया लेकिन वो दलित समुदाय को इंगित करते दिखे जैसे परमेश्वर लगातार दलित समुदाय की बात कर रहे हैं और जिस हिसाब से कर रहे हैं वो विरोध के स्वर को बताने के लिए काफी है यहाँ सवाल ये भी उठता है कि का कॉंग्रेस वाकई में दलित समुधायों की उपैक्षा कर रही है क्योंकि यहाँ राहूल गांदी का अभी हाल ही में अमेरिका में दिया गया एक बयान यादाता है जहां भारत में मुस्लिमों को क्या हाल है ऐसा एक सवाल पूछा गया था राहूल गांदी ते तो राहूल गांदी ने इस सवाल के जवाब में कहा था कि आज भारत में मुसल्मानों की हालत वैसी है जैसे असी के दशक में उत्तर प्रदेश में दलीतों की हुआ करती थी लेक वो हक और सम्मान नहीं मिल रहा जो उन्हें मिलना चाहिए था। राहुल कांदी के बयान और परमेश्वर के बयान को अगर जोड़ा जाए तो फिर निचोड यही निकलता है कि दलितों के साथ भेद भाव हो रहा है। अभी और सुनिएं आगे परमेश्वर ने क्या कहा वो सारी तस्वीर को साफ कर देगा। क्या कहना चा रहे हैं शायद उसे बताने की जोर्त नहीं हैं। परमेश्वर के पूरे बयान से तो यहीं समझा जा सकता है कि कॉंग्रेस सिर्फ दलीतों का वोट लेना जानती है जिस हिसाब से दलीतों को वोट करते हैं उस हिसाब से दलीतों को कॉंग्रेस में इस्सेदारी नहीं मिल रही परमेश्वर का ये दर इसे साफ करने के लिए क्योंकि कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि कॉंग्रेस मुस्लिम तुष्टीकरण के चक्कर में अपने और अपने वोटरों को भूल रही है जो कॉंग्रेस को समझना होगा कि करनाटक से उठी चिंगारी कॉंग्रेस को और राज्यों में भी नुकसान पहुचा सकती है आप इस खबर पर क्या राय रखते हैं हमें कमेंट कर जरूर बताएं तमस्कार